नमस्कार एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मूंग दाल की कचौड़ियाँ और ये बहुत ही टेस्टी बनती हैं। इसको एज अ स्नैक्स आप सर्व कर सकते हैं, किसी फेस्टिवल में आप बना के भी रख सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो मैंने लिया है मैदा, उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाली है सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप अजवाइन की जगह मंगरेल भी यूज़ कर सकते हैं, अनियन सीड जिसको बोलते हैं। और फिर इसमें हमने मोयन डाला है। तो मोयन का रेशियो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जैसे हंड्रेड ग्राम अगर आटा है तो उसमें करीब तीस ग्राम अगर मोयन पड़ता है तो बहुत ही बढ़िया खस्ता आ, कुछ भी आप बनाएं कचौड़ी वगैरह तो बहुत बढ़िया खस्ता आटा बनता है उसके लिए। तो इस तरह इसी रेशियो में मैंने इसमें भी मोयन डाला है, मोयन घी का डाला है और एक सॉफ्ट अच्छा सा डो बना के रख लिया है और उसको पाँच दस मिनट के लिए रेस्टिंग टाइम दिया है। और स्टफिंग के लिए मैंने मूंग की दाल को भिगा के और उसको फ्राई करके बनाया है। इसको बनाने के लिए रेसिपी मैं लिंक शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको ज़रूर देखिएगा। मैंने एक और कचौड़ी का रेसिपी बनाई थी तो उसमें सेम इसी तरह से बनाया है। अब इसको हम बरा करीब दस मिनट हो चुके हैं डो के लिए, तो उसको हमने छोटे छोटे सी लोई काट ली है। इसको बहुत छोटा साइज़ में बनाएंगे तो एक तो इसको रखने में, सर्व करने में बहुत ईजी हो जाता है। इस तरह से छोटा छोटा चाहे आप बेल लीजिए, चाहे हाथ से ही फैला लीजिए, ये आप देख सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा वही स्टफिंग, जैसे आपने बनारसी कचौड़ियाँ खाई होंगी, khasta kachori, तो वो आलू भर के बनती है। इसी में आप आलू भर के भी बना सकते हैं, लेकिन आलू वाला जो है वो आपको एक ही दिन में ख़त्म करना पड़ेगा। ये चीज़ ऐसी है, दाल की होती है तो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती, तो आप हफ्ता भर तक इसको स्टोर कर सकते हैं। और जब सर्व करना है तो हल्का सा आप इसको बेक कर लीजिए या कढ़ाई में भी गर्म करके थोड़ी देर ढक के रखिए तो वो भी बेक हो जाता है और गरम-गरम आप सर्व कर सकते हैं। अब इसको मैं डीप फ्राई कर रही हूँ। डीप फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है देसी घी, और आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी का कोई कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन देसी घी में काफ़ी अच्छी बनती हैं कचौड़ियाँ वगैरह, और ख़ास तौर से जब उसको आपको लंबे टाइम के लिए रखना है तो अच्छा लगता है। और सेकने के लिए एक बार तेज़ आंच पे आप इसको डालेंगे, लेकिन उसके बाद तुरंत इसको सिम पे और मीडियम पे करते हुए काफ़ी देर तक सेकना है, क्योंकि अंदर तक कुरकुरी सेक जाती है, बढ़िया कच्ची ना रह जाए। इसके लिए करीब आठ से दस मिनट तो लगता ही है इसको सेकने में, और सिम पे मीडियम पे करते हुए ही आपको सेकना है, फिर हाई फ्लेम पे नहीं करना है। नहीं तो होगा क्या, एक बार ऊपर से एक लेयर आपको लगेगा सेक गया है, लेकिन जब आप उसको तोड़ के देखेंगे तो पता चलेगा अंदर कच्ची है। तो आप ये देखिए कितनी बढ़िया सुनहरी सी कचौड़ियाँ हमारी तैयार हो गई हैं। और इसको आप गर्म खाते हैं बढ़िया, बहुत अगर तो ताज़ी खा रहे हैं तो बहुत अच्छी है ही है, लेकिन स्टोर करके भी इसको रख सकते हैं। तो कोई फेस्टिवल है कुछ है तो आप इसको बना के रख लीजिए, और कोई आता है तो उसको सर्व करने के लिए हल्का सा माइक्रोवेव कर लीजिए या अवन में बेक कर लीजिए, एयर फ्रायर में बेक कर लीजिए, नहीं तो पैन में बेक कर लीजिए। तो ये हमारी कचौड़ियाँ तैयार है। अगर आप लोग को पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा वीडियो को, और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching. नमस्कार।